सूरत में Coaching centre में लगी आग में मरने वालों की संख्या बढ़कर 20 हो गई है। इस भीषण हादसे के बाद कोचिंग संचालक को गिरफ्तार कर लिया गया है। आग इमारत की चौथी मंजिल पर मौजूद Coaching centre में लगी, जहां हादसे के समय 100 से ज्यादा छात्र मौजूद थे। आग लगने के बाद जान बचाने के लिए कई छात्रों ने चौथी मंजिल से छलांग लगा दी, लेकिन छलांग लगाने वाले कई छात्रों को अपनी जान गंवानी पड़ी। हादसे के वक्त कई छात्र अंदर फंसे हुए थे। सीढ़ियों के रास्ते पर आग की वजह से कई छात्र खिड़कियों से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे थे।
तो साबिने के लिए आए तो उधर पीछे से आवाज आया कि आग लगी, आग लगी। तो हमने जाके देखा तो उधर एसी का बाहर वो जो आउटडोर लगा था उसमें भीषण आग चालू हो गई। धुआँ ज़्यादा हो गया इसलिए गिरने के लिए गिर रहे थे। तो उसमें से बगल में एक दूसरे माल पर हमने कांच तोड़ा था, उसमें से सीढ़ी लगाई और 15-20 लोगों को उधर से निकाला और 21 लोग ऊपर से गिरे और, और बाकी के लोग ऊपर वो जल के भरत हो गए।
22 से 25 लोगों को बाहर निकाला अपनी जान के खेल के केतन भाई ने और पूरे ग्रुप ने मिलके। बहुत ही डरावना माहौल था और छोटे-छोटे बच्चे थे सब, एकदम मासूम, जिसकी एज, अ, 15 से लेके 17 से ऊपर कोई नहीं हो।
जैसे ही आग लगी तो पूरे इतने पब्लिक इकट्ठा होने लगी। फिर मालूम पड़ा कि यहाँ पे आग की वजह एसी का जो वेंटिलेशन है वो फटने के कारण आग लगी है।
जनक हमारे सहयोगी इस पूरी खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। जनक, जो तस्वीरें हम देख रहे हैं बेहद ही दिल दहलाने वाली तस्वीरें हैं। मासूम बच्चे जान बचाने के लिए किस तरह से छलांग लगा रहे हैं। अगर प्रशासन वक्त रहते कोई इंतजाम करता या फायर ब्रिगेड की गाड़ी वहां पे वक्त रहते पहुंच जाती तो शायद आज इतना बड़ा हादसा होते होते बच जाता, शायद मरने वाले बच्चों की संख्या थोड़ी कम होती।
बिल्कुल, देखिए अक्षम्य लापरवाही प्रशासन की ओर से, और अभी से नहीं, शुरुआत से, अगर ये बिल्डिंग जब से बनी तब से गैरकानूनी तौर पे इसको देखा गया था। उसके बाद इम्पैक्ट फी जो सरकार की ओर से जब कानून लाया गया कि गैरकानूनी जो बिल्डिंग्स हैं उसको आप कानूनी तौर पर क-, वैधता प्राप्त कर सकते हैं, और यही इसी बिल्डिंग के साथ हुआ। वो मैं तस्वीरें दिखाऊंगा कैसे किस तरीके से आग लगी और वो आग लगने के चलते कैसे उन्नीस मा-, बीस मासूमों की जान गई। अभी फ़िलहाल आप देखें अहमदाबाद और F S L, Ahmedabad fire brigade और एफ एस एल की कर्मी यहाँ पर आए हैं और पुलिस है, जहाँ पर पुलिस खड़ी है और वहाँ पर जो अधिकारी दिख रहे हैं वही एक इन और आउट एग्जिट जिसे कहें, एंट्री और एग्जिट पॉइंट यही है। और उसके पास में fire का जो, अ, स्टेशन था वहाँ पर वो जो आग लगी, अ, जो हाई टेंशन वायर थी वहाँ से आग लगने के चलते नीचे पार्किंग में व्हीकल्स थे, उसमें तेल था, उससे ज़्यादा आग लगी। फर्स्ट माले पर जो आपको, अ, एसी जो उसका आउटडोर यूनिट दिख रहा है उसमें ब्लास्ट हुआ तो आग और फैली और ऊपर तक ये तीसरे जो माले पर आप देख रहे हैं पूरी तरीके से गैरकानूनी तौर पर उसको बनाया गया और आग और फैली और उसकी चूंकि वो फैब्रिकेटेड शीट्स थी, धुआं इस हद तक था, रास्ता कोई नहीं बचा था, एक ही रास्ता था आने जाने का। बच्चों ने आने की कोशिश की लेकिन दूसरे से तीसरे माले पर आग तेज़ी से फैल रही थी। ऐसे में उनके पास आगे से नीचे कूदने के अलावा कोई चारा नहीं था। जो हिम्मत जुटा सके वो कूदे, जिसमें कुछ बच पाए, कुछ सदनसीब नहीं हुए और कई बच्चे ऐसे थे जो अंदर तेज़ आग में ही झुलस गए। जो बताया जा रहा है उसके मुताबिक 12 बच्चे थे जिनके जब अवशेष जब निकाले गए तो एक दूसरे को सिमटे हुए थे। तो ये अपने आप में आप दर्दनाक, कितना दर्दनाक हादसा होगा इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो बचे उनसे भी हमने बात की, बेहद खौफनाक मंजर था उनके सामने। यहाँ भी एक और आग दिख रही थी तो दूसरी ओर भी जब वो वहाँ से कूदे तो वहाँ पर भी खतरा बन रहा था। जो जो चश्मदीद वहाँ पर भी उनसे भी हमने बात की, जो इस हादसे में बचे उनसे भी बात की। वो बात को बयां करते करते उनकी आंखों में वो तस्वीरें सामने आती है। बेहद खौफनाक मंजर रहा। उन्नीस परिवारों, बीस परिवारों के घर चिराग बुझ गए, उन परिवारों में बिल्कुल खामोशी आई। सरकार की ओर से जांच बिठाई गई है, जांच होती रहेगी, रिपोर्ट्स आते रहेंगे, लेकिन कब सबक देंगे ये अपने आप में बड़ी बात है। सबक से कब जो भी ऐसी घटनाएं हुई उससे हम सबक नहीं लेते। इससे पहले भी छः महीने पहले सूरत में आग लगी थी, हालांकि उस समय कोई बड़ी घटना नहीं बनी थी, पर उसके बाद भी अगर प्रशासन सचेत होता और वहाँ की फायर सेफ्टी सिस्टम्स को अगर कंपलसरी किया होता तो शायद बच्चों को बचाया जा सकता था, आग पर काबू पाया जा सकता था। लेकिन यहाँ पर इस बिल्डिंग में चूंकि गैरकानूनी थी और यहाँ पर फायर की सिस्टम नहीं थी, फायर सेफ्टी सिस्टम। उसके अलावा भी जब दमकल कर्मी यहाँ पर आए, जो संगीन आरोप लगे हैं, जो लोग जो चश्मदीदों ने लगाए कि जो क्रेन आ रही थी वो क्रेन ऊपर तक नहीं जा रही थी, इस स्थिति में क्रेन थी। तो प्रशासनिक लापरवाही के साथ साथ जो बाकी जो अधिकारी यहाँ पर पहुंचे कर्मी, उनकी इनएफिशिएंसी भी कहीं ना कहीं साफ तौर पे दिखी और बच्चों को जान गंवानी पड़ी। अगर समय रहते पहुँचते, अगर जो मशीन्स है वो ठीक से चलते तो ये आंकड़े को जो बचाया जा सकता था, कई परिवारों के जो चिराग है उनको बचाया जा सकता था। लेकिन दर्दनाक हादसा अपनी आंखों के सामने, और ये मैं आपको तस्वीरें दिखा रहा हूँ। फिलहाल एफएसएल के अधिकारी अभी ही जस्ट उसके दरवाजे को खोला गया है और सारे एफएसएल के अधिकारी और अहमदाबाद फायर ब्रिगेड के सारे अधिकारी ऊपर जा रहे हैं देखने के लिए कि दरअसल किस तरीके से क्या हुआ, वो सारे सबूत जुटाए जा रहे हैं। इसके साथ साथ पुलिस ने 304 आईपीसी के तहत गैर कानूनी इरादतन गैर इरादतन हत्या का मामला इस बिल्डिंग के जो मालिक हैं, जो बिल्डर हैं, उनके खिलाफ और जो संचालक है उसके खिलाफ दर्ज किया है। जो जानकारी अब मेरे पास आ रही है उसके मुताबिक जो ये यहाँ का जो ट्यूशन का संचालक है भार्गव भूटानी, उसको फिलहाल पुलिस ने हिरासत में लिया है, उसे पकड़ा है और उससे पूछताछ चल रही है कि किस तरीके से ये लंबे समय से कैसे चल रहा था ये अपना क्लासेस और क्या बड़ी लापरवाही थी। ये पूछताछ पुलिस कर रही है और पुलिस की जांच भी इसके साथ साथ जारी है।
बिल्कुल जनक, आप हमारे साथ बने रहें। और इस भयानक हादसे के वक्त एक ऐसा इंसान भी था जो बिना डर के लोगों की जान बचाने के लिए बिल्डिंग पर चढ़ गया। केतन नाम के इस लड़के ने भीषण आग के बीच बिल्डिंग पर चढ़ने की हिम्मत दिखाई और दूसरी मंजिल पर चढ़कर बच्चों को बचाने की कोशिश की। दूसरी मंजिल पर चढ़े केतन ने एक के बाद एक दो लड़कियों की जान बचाई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से केतन दूसरी मंजिल के छज्जे पर खड़े होकर लड़कियों की मदद कर रहा है। आग से बिना डरे केतन ने दो लड़कियों की जान बचा ली।
तक्षशिला आर्केड में जब आग लगी तो भीड़ उस समय वीडियो उतारने में लगी थी, लेकिन एक शख्स ऐसा था जो अंदर जो बच्चे फंसे थे उनको बचाने में लगे थे। केतन हमारे साथ हैं। केतन, क्या था उस समय, क्या हुआ और आपके मन में क्या चल रहा था, कैसे बच्चों को बचाने की?
वहाँ से सब लोग जा रहे थे, सब लोग कूद रहे थे वहाँ से, तो सबको बचाने के लिए वहाँ पे मेरे छोटी बच्ची एक कूद गई ऊपर से, तो वो डर देख के मेरे को वो देखा नहीं पाया, तो वहाँ से जल्दी से फटाफट जाके सीढ़ी सब ढूंढा और सब लोग को, बच्चे लोग को, छोटे छोटे को लटका लटका के दस पंद्रह लोग को मैंने उतारा पहले तो। बाद में बाजू की साइड गया और वो पूरी फायर ब्रिगेड आई थी तो उसकी सीढ़ी ली, उसकी सीढ़ी हाँ ऊपर था, ऊपर से नीचे आया वापस सीढ़ी लेके, सीढ़ी थी वहाँ पे एक सीढ़ी लेके वापस आया।
आप, आप कहाँ पर, नीचे थे या ऊपर?
बाद में दूसरी सीढ़ी फायर ब्रिगेड, हाँ पीछे पीछे था, नहीं नहीं नहीं, वो ही में हमने ही रखा था, हमने ही रखा था और हमने ही वो दिखाया था।
मतलब आप पीछे, पीछे के दरवाजे से, पीछे का सीढ़ी, और किसी को पता नहीं था पीछे सीढ़ी है?
बाद में दूसरी फायर ब्रिगेड की सीढ़ी आई, वो आगे की साइड रखी, दूसरी दो सीढ़ी रखी, तो वो भी पहुंच नहीं पाती, इसलिए प्रॉब्लम हो गया, नहीं तो लड़के लोग सब बच जाते।
क्या आपको डर नहीं लगा था जब आप वापस एक बार आप नीचे आ गए,
डर तो बहुत लग रहा था, पर ऐसा डर ही इतना था, पर सामने जिगर भी इतनी थी कि, कि मैं कुछ कर पाऊंगा ऐसा, मुझे मालूम था कि मैं कर दूंगा ऐसा।
एक बच्ची को बचाने गए, वो तस्वीर याद है, आप बचाने गए लेकिन आपके हाथ से छूट,
वो छूट गया, क्या वो इतनी परेशानी, उसका वजन ही इतना था तो छूट पाई, पर वो दुख अवसान हुआ गया, हो गया, पर क्या करूँ, कुछ नहीं कर पाता हूँ मैं।
क्या था, कितनी मुश्किल थी वहां पर, धुआं था, क्या था,
वहाँ पे बहुत मुश्किल थी, धुआं इतना था कि कोई, कोई वहाँ पे वो सब लोग मुंझा गए थे क्योंकि वहाँ पे वो दिख ही नहीं रहा था किसी को, क्या करूँ, क्या कैसे करे, कैसे ऊपर से निकले, कोई एक दूसरे को धक्का मार रहा था, ऐसे ऐसे जनरेशन, और वहाँ, वहाँ पे कुछ नहीं मालूम था कि कोई को कि क्या करना चाहिए अभी, इसलिए वो जैसे ही जि-, जितना सपोर्ट मिला इतना सपोर्ट करके मैं उसको सब लोग को बचाया, हेल्प की। दूसरा तो मेरे से जो, जो चले गए उसके लिए तो मैं दुख पहुंच रहा हूँ। उस लोग को ऐसा था कि नीचे की पब्लिक मेरे को बचा लेगी ऐसा, पर वो लोग नहीं बचाने, क्योंकि वीडियो उतारने में ही थे सब लोग, इसलिए वो प्रॉब्लम में मैं ऊपर गया और उसको सबको बचाने की कोशिश की।
कितने, कितने लोग को आप बचा सके उस समय पर,
पंद्रह, पंद्रह, चौदह, पंद्रह लोग को सब होके बचाया मैंने।
कैसे, मतलब किस तरीके से बचा रहे?
ऐसे पकड़ के, कोई किसी का हाथ पकड़ा, किसी का पैर हाथ में आ रहा था, उल्टा लटक के आता था, छोटा बच्चा हो तो ऐसे उल्टा लटके आए, कमर में पकड़ के पकड़ के सबको धीरे धीरे से नीचे उतारा मैंने।
भीषण आग में इमारत में फंसा एक और छात्र था जिसकी जान बच गई। राम नाम के उस छात्र ने आग लगने के बाद बचने की उम्मीद से तीसरी मंजिल से छलांग लगा दी थी, लेकिन गनीमत ये रही कि उसे खरोंच तक नहीं आई।
सूरत में जो भयावह आग लगी उस क्लासेस में 12 से 15 बच्चे पढ़ रहे थे उस समय पर, और 5 बच्चे ऐसे थे जो ऊपर से नीचे कूदे। उसमें सबसे सुरक्षित अगर कोई रहा तो वो राम वाघानी। राम हमारे साथ है, पूरी बात को बताएंगे कि किस तरीके से क्या मंजर था और हिम्मत चाहिए। अगर तीसरे मंजिल से जब आप कूदते हैं तो हिम्मत चाहिए, और वो हिम्मत राम ने जुटाई। राम हमारे साथ है, राम से बात करते हैं। राम, क्या हुआ था बट आप पूरा बताओ कि किस तरीके से घटनाक्रम और आप कैसे ऊपर से जंप किए।
पहले तो मैं क्लास में बैठा था, मैंने धुआं आता देखा तो मैं डोर के पास गया, क्लास का डोर होता है ना उधर। फिर मैंने मैडम को भागते देखा, मैंने सोचा मैडम कहाँ जा रहे, मैं भी मैडम के पीछे पीछे गया और फिर पता चला, फिर मैं नीचे उतर ही रहा था कि सेकंड फ्लोर पर भी आग लग गई थी, सीढ़ी पर ही, इसलिए नीचे नहीं उतर सका।
हम्म,
फिर वापस ऊपर चढ़ गया थर्ड फ्लोर पर, फैशन डिजाइनिंग का क्लास है ना उधर, लास्ट में चला गया, हम सब लोग लास्ट में चले गए।
हम्म, हम्म।
उधर भी आग बहुत स्पीड से आ गई, इसलिए फिर एक ही ऑप्शन था इधर से छलांग लगाने का। फिर मैंने
तो क्या आपने क्या देखा जब ऊपर से आप बाहर खिड़की में दिख रहे थे, क्या हो रहा था? मतलब सांस लेने में दिक्कत हो रही थी और फिर आप खिड़की की ओर आए?
श्वास लेने में दिक्कत हो रही थी, न कर तो मैं सीढ़ी आने कर आने तक इंतजार करता ना।
हम्म, फिर क्या हुआ?
फिर मैंने बैग पहले पहले मैंने बैग फेंका, इसलिए मुझे पता चल जाए बैग किस तरफ से किस एंगल से पड़ता है, और सब लोग पहले बैग को पकड़े तो मुझे पकड़ेंगे,
हम्म, हम्म।
इसलिए फिर मैं कूदा बैग।
और जनक हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। जनक, यकीनन प्रशासन की लापरवाही तो है ही, लेकिन ये पूरा हादसा जो हुआ है इससे एक बात सामने आती है कि कहीं ना कहीं इंसानियत मर चुकी है कि जब वो मासूम बच्चे चौथी मंजिल से छलांग लगा रहे थे तो लोग नीचे खड़े वीडियो बना रहे थे, ना कि किसी ने उस बच्चों को बचाने की कोशिश की। शायद अगर इंतजाम होते या कपड़ा लगा लिया जाता नीचे तो शायद वो बच्चे बच पाते।
बिल्कुल उस समय भीड़ उतनी थी। मैं मेरे कैमरामैन से कहूँगा उस और आपको कैमरा पैन करके दिखाएं, ये वही उस जगह का इलाका है, वहाँ पर लोग इतनी भारी तादाद में थे। अगर उन्होंने किसी भी तरीके से एक दूसरे की हेल्प करते हुए ऊपर से बचाने की कोशिश की होती तो बच्चे बच सकते थे। हालांकि कुछ लोगों ने कोशिशें ज़रूर की, उसमें से एक शख्स को हमने हम कैमरे पर भी लेके आए। कुछ लोग थे वो जो हाथ से हाथ जोड़कर ऊपर से ऊपर से बच्चों को नीचे कूदने के लिए बुला रहे थे कि आप नीचे आइए, हम आपको पकड़ लेंगे। कुछ लोगों ने हिम्मत दिखाई थी, लेकिन ज़्यादातर अभी जिस तरीके से आप भीड़ का तमाशा देख यहाँ रहे हैं, उसी तरीके से भीड़ यहाँ पर लगी हुई थी और बचाने तक की कोई कोशिश नहीं कर रहा था। तो अपने आप में एक इंसानियत मर चुकी थी उस समय पर कि लोग अगर एक साथ इकट्ठा होकर हज़ारों की तादाद में जब लोग थे, वो अगर कुछ चद्दर ले आते, गद्दे ले आते या किसी भी तरीके से नेट की कोई प्रबंध करते, प्रशासन एक अधिकारी या प्रशासन के के ऊपर ही केवल दारोमदार रखते बिना अगर वो कुछ करते तो कुछ अलग ही तस्वीर हो सकती थी, लेकिन उस समय ये नहीं हो सका और आखिरकार 20 परिवारों ने अपने कुलदीपकों को खोया, अपने लोगों को खोया।
जी। बिल्कुल।
ये अपने आप में एक दर्दनाक हादसा है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप जनक कि अगर लोगों ने कोशिश की होती तो शायद तस्वीर आज कुछ और होती। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।